Bihar में साइबर अपराधी जिस तरीके से अपना जाल बिछा रहे हैं, ऐसे में इनके जाल में चाहे वो आम व्यक्ति हो या फिर कोई खास हो, वो लगातार फंस रहे हैं। साइबर अपराध का गिरोह जो है वो बिहार में कुछ इस कदर सक्रिय हो गया है कि उसको पकड़ना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं लग रहा है। पुलिस के पसीने छूट रहे हैं। पुलिस आखिरकार कैसे उनको पकड़े, कैसे साइबर अपराध पर बिहार में लगाम लगाई जाए, क्योंकि आपने सुना होगा कि इसके पहले बिहार में जो डीजीपी थे उनके भी फ़ोन को हैक किया गया था। साथ ही साथ कई ऐसे आईएएस आईपीएस हैं जिनके फ़ोन को हैक कर लिया जाता है और उनसे, उनके अकाउंट से पैसे गायब कर लिए जाते हैं या फिर उनसे हैक करके तमाम चीज़ें जो हैं उनके साथ गलत होने लगती हैं, जिसकी लिखित शिकायत वो दर्ज कराते हैं। बावजूद इसके बिहार में जो सिंडिकेट बन गया है एक साइबर अपराध का, पहले झारखंड का जामताड़ा हुआ करता था, लेकिन बिहार में एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार में जामताड़ा से ज़्यादा साइबर अपराध होने शुरू हो चुके हैं और इसके लिए पुलिस के पसीने छूट रहे हैं कि आखिरकार इन साइबर अपराधियों को कैसे पकड़ा जाए। तो आपको बताएं कि ईओयू ने एक बड़ी स्पेशल टीम बनाई है और ये टीम बहुत गुप्त तरीके से काम कर रही है और ईओयू ने कुछ चुनिंदा अफसरों को चुना है जिनके वजह से बिहार में साइबर अपराध का जो गिरोह है उसको ध्वस्त करने की तैयारी जो है वो चल रही है। इसमें बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं, लेकिन जो भी अफसर हैं वो काफ़ी कड़क है और काफ़ी शार्प माइंडेड है और वैसे लोगों का चुनाव कर ईओयू ने एक बड़ी कार्रवाई करने का प्लान बना लिया है। आपको बता दें कि साइबर अपराध का जिस तरीके से गिरोह बिहार में सक्रिय हुआ है, उस गिरोह का भांडाफोड़, उस गिरोह का तार काटने के लिए ईओयू ने छः बड़े इंस्पेक्टर समेत एक सौ इकहत्तर पुलिसकर्मियों का सिलेक्शन किया है और सिलेक्शन करते ही सब जुटाकर पहचान कर अपराधियों को पकड़ना है। पुलिस के लिए टफ टास्क बन रहा है। बढ़ते साइबर क्राइम की वजह से राज्य सरकारों के साथ ही केंद्रीय गृह मंत्रालय भी बेहद परेशान है। यही वजह है कि national cyber crime reporting portal के हेल्पलाइन 1930 को देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ साथ बिहार में भी मजबूत और काफ़ी एक्टिव बनाया गया है। आपको बताएं कि 1930 जो हेल्प हेल्पलाइन नंबर है बिहार में 24 घंटे सुनी और समझी जा रही है। साथ ही परेशान लोगों के शिकायत पर तेजी से कार्रवाई हो रही है। इसके अलावा अलग अलग जिलों में कुल एक सौ इकहत्तर पुलिसकर्मियों का सिलेक्शन ईओयू के तरफ से किया गया है। National cyber crime helpline number 1930 अब तक एक ही लाइन पर काम कर रही है, पर इसके लाइन बढ़ा दिए गए हैं और एक एक बार में 30 लोगों के कॉल को एक साथ अटेंड किया जाएगा। इसके लिए पटना स्थित आर्थिक अपराध इकाई के मुख्यालय में एक बड़ा कॉल सेंटर बनकर तैयार हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से इस संबंध में निर्देश के बाद DGP RS Bhatti की तरफ से जारी किए गए एक आदेश पर ईओयू और पटना के आईजी समेत एक कमेटी टीम बनाई गई है। इस कमेटी को ही national cyber crime helpline number 1930 के लिए काम करने वाले पुलिसकर्मियों के सिलेक्शन का जिम्मा दिया गया है। ईओयू के एक अधिकारी के अनुसार 9 फरवरी को इस कमेटी की मीटिंग हुई। इस मीटिंग में एक सौ इकहत्तर पुलिसकर्मियों का सिलेक्शन किया गया है। इनमें एक महिला समेत छः इंस्पेक्टर मौजूद हैं और आपको बताया कि एक सौ इकहत्तर पुलिसकर्मियों का सिलेक्शन में ये एक महिला समेत छः इंस्पेक्टर, आठ महिला समेत पंद्रह सब इंस्पेक्टर और अट्ठासी पुरुष और बासठ महिलाएं समेत 150 सिपाही शामिल हैं। इसके लिए राज्य के सभी रेंज और आईजी और डीआईजी के अनुशंसा मांगी गई है। साथ ही जो इस सिस्टम के लिए खुद से काम करना चाहते हैं वैसे पुलिस अफसरों को और जवानों को सीधे ईओयू के ईमेल पर मेल करने को कहा जा रहा है। सात दिन की स्पेशल ट्रेनिंग दी जा रही है और इस ट्रेनिंग के बाद से bihar में साइबर जो अपराधी हैं, साइबर अपराध कर रहे हैं, उनके सिंडिकेट को तोड़ने की तैयारी bihar पुलिस प्रशासन के द्वारा की जा रही है। तो अब साइबर अपराधियों की खैर नहीं और अपराधी अब साइबर अपराध का अंजाम नहीं दे सकते हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप जुड़े रहिए The Bihar Top के साथ। तमाम खबरें हम आपको लगातार देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।